जै सिर रादे किष्णु आप सभी का हमारी यूट्यूब चैनल पर बहुत स्वागत है आए आज सुनते हैं छट पूजा की कथा सबसे पहले तो आप सभी को छट पूजा की धेर सारी शुब कामना है आप सभी भगतों के उपर छटी मया और भगवान सुरी देव का करपा सदाइब बना रहे हैं सभी सदा स्वस्त रहें सदा खुशहाल रहें चट का वरत वर्स में दो बार मनाया जाता है एक चैतर में और दूसरा कार्तिक मास में चैतर मास में पढ़ने वाले को चैती छट के नाम से जाना जाता है और कार्तिक मास में पढ़ने वाले को कार्तिकी छट के नाम से जाना जाता है छट वरत में छटी मया और भगवान सुरी देव का पोजन किया जाता है इस ब्रत को महिलाएं अपने पुत्र की लंबी आयू के लिए तथा सुख और शम्रिद्धी की प्राप्ति के लिए इस ब्रत को रखती हैं यह ब्रत बराही कठीन माना जाता है चट का ब्रत चार दिनों तक लगातार किया जाता है यह ब्रत चतुर्थी तिथी से ले करके सप्तमी तिथी तक इस ब्रत को किया जाता है चतुर्थी तिथी के दिन नहाय खाय का ब्रत किया जाता है पंचमी तिथी को खरणा का ब्रत किया जाता है शेश्टी तिथी को संध्या में छट माता का पूजन करके भगवान सुरी देप को अर्ग दिया जाता है और फिर सप्तमी तिथी को सुबह में उसा अर्ग भगवान सुरी को देते हुए चटी मया का पूजन करते हुए और सब्तमी तिथी के दिन जाकर के इस ब्रत का पारण किया जाता है इस बार चट का ब्रत आठ नॉमबर 2021 को नहाई खाय का ब्रत किया जा रहा है उसमें रखे जाते हैं जैसे की केला, सेव, संत्रा, पत्ते वाला एक, नासपाती आदी बहुत सारे फल चढ़ाया जाते हैं विशेश करके इस दिन पकवान चढ़ाया जाते हैं जो कि ठेकुआ घी मिस्रित घी में बना हुआ होता है वह ठेकुआ चढ़ाया जाता है इस वरत में ठेकुआ का बड़ा ही महतुमाना गया है इस वरत में बिशेश करके माता को हल्दी चढ़ाई जाती है जो की पत्ते वाला हल्दी होता है मूली आदे भी चढ़ाई जाती है और जहां तक हो सके जितने भी प्रकार के फल होते हैं उतने प्रकार के अपने सामर्थ के अनुसार इस दिज छटी माता को फल चड़ाया जाते हैं इस ब्रत में शष्टी देवी का पूजन किया जाता है जो की छठी माता के रूप में माने जाती है और भगवान सुरी देव की बहन माने जाती है जो भी सची सरधा के साथ छठी का ब्रत करती है या कथा सरवन करती है उन्हें सभी प्रकार के छठी माता और भगवान सुरी द उद्धी की प्राप्ति होती है तो आईए सुनते हैं छट पूजा की कथा तो बोलिए प्रेम से छठी माता की जै भगवान सुर्य देवे की जै पौरानिक ग्रंथों के अनुसार भगवान ब्रह्मा की मानस पुत्री और सुर्य देव की बहन शष्टी देवी जो की छठ मैया के रूप में जाने जाती है इस ब्रत में सच्टी मैया का पूजन किया जाता है इसलिए इसे छठ ब्रत के नाम से जाना जाता है पुरानों के अनुसार ब्रह्मा जी ने सृष्टी रचने के लिए स्वयम को दो भागों में बाट दिया जिसमें दाहिने भाग में पुरुस और बाय भाग में प्रकृति का रूप सामने आया स्रिष्टी की अधिश ठात्री प्रकृति देवी एक अंस को दीव सेना के नाम से जाना जाता है प्रकृति का शठा अंस होने के कारण इन देवी मा का एक नाम परचलित नाम सश्टी है जिसे छटी मईया के नाम से जानते हैं पुरानों के अनुसार एक बार प्रियमबद नामक राजा चो काफी समय से कोई उसके पास संतान नहीं थी तब महरसिक कश्यप ने पुत्र प्राप्ती के लिए यग्य कराकर प्रियमबद की पत्नी मालिनी को यग्य आहूती के लिए बनी को खाने के लिए कहा इससे उन्हें पुत्र प्राप्त हुआ लेकिन वह पुत्र मृत ही पैदा हुआ प्रियमबद पुत्र को लेकर समसान गए और पुत्र वियोग में प्राण त्यागने लगे उसी वक्त भगवान की मानस पुत्री दीव सेना प्रकट फुरी और उन्होंने कहा कि स्रिष्टी की मूल प्रविर्टी के छठे अंस से उत्पन होनी के कारण मैं सश्टी कहलाती हूँ राजान तुम मेरी पूजा करो और इसके लिए दूसरों को भी प्रेडित करो राजाने पुत्र एक्षा से शष्टी देवी का ब्रत किया और उन्हें पुत्र रत्न की प्राप्ति हुई यह पूजा कार्तिक शुक्ल सश्टी को हुई थी तब से यह छठका तेवहार के रूप में ब्रत को करने की परंपरा चल रही है कहा जाता है कि अवद के राजा राम और उनकी पत्मी माता सीटा ने भी छठका व्रत किया था लंका पर विजय पाने के बाद राम राजी की अस्थापना के दिन कार्तिक शुक्ल सश्टी को भगवान राम और माता सीटा ने उख्वास किया और सुरी देव की पुजा की शप्त्मी को सुर्योदय के बक्त फिर से अनुष्ठान कर सुर्य Bah2 से आशिर बात प्राप्त किया था यही परंपरा अब भी चली आ रही है प्राचीन काल से ही यह मानिता चली आ रही है कि महाभारत काल में सुरी पुत्र कर्ण ने भी छट की पूजा की थी कर्ण भगवान सुरी के परमभक्त थे वह प्रति दिन घंटो कमर तक पानी में खड़े होकर सुरी को अर्ग देते थे सुरी की किरपा से वह महान युद्धा बने आज भी छट में अर्ग दान की यही परमपरा प्रचलीत है पुरानी कथाओं में बताया गया है कि छट का ब्रत करने के परताप से ही पांडवों को उनका खोया हुआ राजपाट मिला जब पांडव अपना सारा राजपाट शुर्यदेव और शटी मया का संबंध भाई बहन का है इसलिए चट के मौके पर भगवान सुरी की अरादना फलदाई माने गई है इसलिए छट माता का और भगवान सुर्यदेव में बड़े ही नियम और निफ्ठा के साथ पूजन किया जाता है तो आशा करता हूँ कि यह जानकारी आपको अच्छा लगा हो ऐसे ही ग्यान बर्धक जानकारिया प्राप्त करने के लिए हमारे शेनल को लाल बटन दबा करके सब्सक्राइब करें साथ में वेल आइकन घंटी दबाए ताकि मेरे वीडियो का नोट्फिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुँचे वीड सुखी रहे और स्वस्त रहे जैसरी राधे किष्ण धन्यबाद